है अलों अब कोशन नमर 17 ओफ एक्सराइज 5.2 एक उसमें कहता है फाइंड ट्विन्टिए ट्रम फ्रॉम् दालास्ट टम ऑफ देव ट्वेंटी ट्म निकाहनी है लेकिन वो कैसे निकाहनी है आपको देखिन आथान लग रहा होगा है इना है अथानी तोटा समझलों वडिका त्वेंटिए तॉम्निगा इंगा लेकिन लास्ट से लास्ट माज़ा अब आपी फाइंड टुन टॉन्टिएच टॉम् लास्ट टॉम्स टॉम्स लूवगा प्रिण दी तो एट त्वंसलों का देख दरीक्ट लगा देते हैं यह मान के डी यहां से निकल जाता आजाता आसा इसमें डी कितना है अगर देखा जाए तो डी है 8-3 कितना है 5 5 है तो अगली टम क्या लिख सकते थे हम यह आपर देखो 3,8,13 5 एड करते कितना आजाता कितना था 18 5 एड करने के बाद ठीक है ऐसे ही 100 ओन करते हुए हम कहां पहुंचे 253 पे पहुंचे होंगे 5 एड करते हुए इसलिए पिछली टम क्या होगी पांच कम होगी ना 5 कम होगी वो कितनी होगी 248 तभी 5 एड करके 253 आया होगा ऐसे फिचली टम क्या होगी 248-5 कितने बनते हैं 243 वीच में कुछ वेली जोंगे आप समझ रहे होंगे कहानी क्या हो रही है तो अब देखो उसने कहा है लास्ट से 20 स्टम निगांगे अगर लास्ट से 20 अस्टम निगांगे तो इसे एक पीप्र रिवर्स कर दो रिवर्स कैसे देखो यह पीछ वाली टम्स आगे लिया हूं देखो कैसे 253 फिर 248 फिर कितनी आ रही है 243 आ रही है फिर ऐसे सावन करते हुए 18 पहुंचे होंगे 18 से फिर 13 फिर 8 फिर 3 पे ऐसे ठीक है आप देखो इसमें एक इतना बन गया यह बन गया इसमें 253 और डी कितना बन गया 248 माइनस 253 बनेगा इतना एगा माइनस का 5 तो कि पीछे से कहा था ना उसने ऐसे 28 तो मैंने इसको ही आगे रख दिया यह फिर्स्टम यह सेकेंड यह थर्ड यह फो यह फूर्ट यह फूर्ट यह फूर्ट यह निकलता है यह 20 का फर्मूला क्योंता है एप लस एन माइनस 1 दी तो एन कितना है 20-1 और यह रहा दी तो पते लितने कितना है कितना है 9595 253 में से माइन सिर्ट इस लिए कीछ थीत आ OF यहां थेन में से फॉरट्पर फॉरटीन में से 9 गई है कितने होते हैं फाइफ ये वन तो 158 828 मतलब यह जो लास्ट से 28 टाम है वो कितनी है हमारे पास 158 समय रहो क्लियर है कहां नहीं लाश्ट से यह क्योंकि मैंने यह यहां पीछे से आगे लिए ना पीछे वाली टम्स आगे लिए तो यहां तो यहां से निकाल सकता है ट्वें लावी समझे रहे हो इतनी यह नहीं ठीक है तो एट वन्टी ऐसे वह में पाए चलेगा कि लास्ट से कितना हुआ ठीक है जब भी ऐता जाए लास्ट से कोई टम निकाल लो तो आप यह से जो लास्ट वाली टम है उनको आगे रहे तो फिनॉमल कोशन में जाएगा 28 के लिए ठीक है ठीक है बाद इतनी क्लियर है ओकी थेंक यू